गोंडा में करवा चौत पर S.P. राजकरन नयर ने नई पहल की है S.P. ने बाजार आने वाले दमपत्ती को शहर के चौक चराहों पर रोक रोक कर हेलमेट पांटे हैं और पत्मियों के सामने पत्ती को हेलमेट पहन कर चलने की शपत भी गुंगाई है शहर के सभी चार तहसीलों में हेलमेट बाटे गए है हाथ पकड़ के बगिया पचन देती है करवा चौक का तिवाहार है इसमें और ने सुवा से भूखी प्यासी रहती है और चांदे के अपना व्रत तोड़ती है अपनी पती की लंबी आई हो कि हमने कहीं स्टडीज में देखा है कि एक बहुत बड़ा मृत्य को अकारन है तो एक अच्छी पहल कह सकते हैं जिस तरह से हलमेट बाटे गए हैं क्योंकि कई बार दुरगटना होती है और दुरगटना में जान चली जाती है और जब सुहागिन जो हैं वो व्रत रख रही है अपने पती के लंबी उम्र के लिए तो ये एक अच्छी पहल कहेंगे और कह सकते हैं कि पत्निया भी इसे कहें कि अपने पती को कि आप जब भी सड़क पर चल रहे होते तो इस बात का ख्याल रखें कि आपके पीछे आपका पूरा परिवार है शिवानंद मिश्रा हमारे सही होगी इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर जूचुके हैं शिवानंद ये एक अच्छी पहल कहेंगे करवा चौत का मौका है हाला कि लेकिन जिस तरह से हलमेट बाटे गए हैं एक जो संदेश देने की कोशिश की है इससे अच्छा मौका नही शिवान दो लेकिन अक्सत देखने में मिलता है कि जो रभटनाय होती है हो सर में चोटलंगे से हो रही है तो उसमें करना है है जाएं लोग इसकार होते हैं एस्पी वोंडा जो राज करम नहीं है उन्होंने एक अनोखी त्वेल किये आज करवाद कर देना है उसी के दिन बाजार में निकले हैं ऐसे दमपती जो बिना हेलमेट के बाहर निकल आये थे उनकी पतियों प्रत रखे हुए थे उनको बेकाईदा हेलमेट पहनाया है उनको सपत दिलवाई है महिलाओं से वच्छन यह अनूठा कह सकते हैं एक अनूखा तरीका आया हाला कि हर वक्त जागरुक करते रहना चाहिए और जागरुक करते भी है क्या आपकी पत्नी नहीं यह फॉर्मुला सुझा है सर जी नमस्कार देखिए आप सभी जानते होंगे करवा चौथ के त्योहार पर सभी पत्निया स दिल वाके उनकी दीर रायू की शुब कामना के साथ सा दीर रायू के प्रती एक कदम भी हो इसी रहे गौंडा पुलिस की पहल थी और हमने सब पत्नियों करवा चौथ के मौके पे हलमेट गिफ्ट करके उनसे वादा लिया है कि वह जब भी उनके पत्नी घर से निकलेंगे तुने हलमेट पहनने के लिए कहेंगी और पत्यों ने भी अपनी पत्नी को हमारे सामने वच्छन दिया कि वह जब भी निकलेंगे तो हलमेट पहन के जाएंगे सर वाकई में काबले तारीफ है और पहले तुम्हें बधाई भी देना चाहूंगे इस पी साहब की इस तरह की पहल जब पुलिस की तरफ से की जाती है तो कही ना कही एक जो डिफ्रेंस देखने को मिलता है कि कई बार पुलिस की छवी को लोगना बहुत धूमिल कर देते हैं और एक छवी ऐसी बन गई है कि लोग पास में जाने से भी कत्राते हैं लेकिन जो यह पहल की है वो वाकई में काबले तारीफ है और संदेश जो देने की कोशिश की गई है कि लंबी उम्र की कामना जब पत्नियां कर रही है तो सबसे पहले तो सड़क पर चलते वक्ते ध्यान रखा जाए क्या यही जहन में था या आइडिया आया कैसे सर? जब खुद के परिवारवल, अपने परिवारवले को समझाता है तो उसके एक एमोशनल अपील का एक अलगी असर होता है एसबी साहब ऐसा नहीं लगता है कि इस तरह की पहल आगे भी करते रहनी चाहिए कुछ अनूखी, कुछ अनूठी पहल जो लोगों के जहन में भी आए और एक संदेश भी अच्छा जाए और पुलिस की जो एक छवी है उसमें भी सुधार हो और जनता के साथ कई न कई तालमेल बिठा के चल पाए जी लगातार हमारे ऐसे प्रयास रहते हैं खुद SP सहाब हमारे साथ जुड़े हो थे और वाकई में काबले तारीफ है हमारे सहीयोगी शिवानंद हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हुए शिवानंद हमने खुद SP सहाब से बात की और कहा कि वाकई में इस तरह की पहल जब होती है पुलिस की तरफ से क्योंकि छवी जो है पुलिस की वो कहीं न कहीं हम कोस्ते ही रहते हैं पुलिस वालों को कि पुलिस यह नहीं करती पुलिस वो नहीं करती टाइम से नहीं पहुंसती क्राइम का लेवल बढ़ रहा है दुर घटनाय जब होती है तो उसमें भी कहीं न कहीं ट पुलिस की दोमिल रही है लेकिन जबसे गोंडा में राजकरन नायर पुलिस अजिशक बने हैं उसके बाद से ही लगा था गोंडा में अपरादों के ग्राब में भी कतवती हुई है अपराद भी घटे हैं और यह अपनी अनोखी पहल से कहने इसके पहले भी जिले में 17 थाने करने में लगे हुए हैं । इसे होने वाली दुरबटनाओं में किसी की मौत नाओई गह सकते हैं गोंडा के साथ साथ की प्रदेश के अंजिलो में भी इसको होना चाहिए और इसके सराना भी गोंडा में बहुत हो रही है जी